असलाम नेकिम टीर वेल्स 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 के लिए जैसे कि आप लोग जाने के प्रीविस लेक्षर के लिए हम लोग बात करें तो उसके लावा मैंने उन लेक्षर कंप्लीट देखना चाहते हैं उसका लिंक भी पहने दिया हुए इसके लाव मैं जो डिफरेंट हमारे पास डेरिवेटिव रूल्स हैं प्राड़क रूल की बात कर लें कोश्र रूल की बात कर लें मैंने डीटेल के साथ अपलोड किये हुए हैं मैं आपको सज्चे सब्सक्राइब करेंगे इनके अंदर भी आपको इसका नोटिवेशन मिल सके तो विद्वस्ति का वाटाइम चलिए स्टाट करते हैं आज का लेक्षर तो देखें लिए सबस्क्राइब करने के बाद हम लोग इसका डेरिवेटिव निकालेंगे डी और डी एक्स फांट करेंगे चेंड लोग इसको साल्व करेंगे सिंपल एजी अगर आप लोग एक कॉस्चन कम्प्लीर देख लिए तो मैं आपको ग्रंडी देता होगा आप लोग बाखी कॉस्चन इसली साल्व कर सकते हैं यहां पर क्या करना है यू इकल डी अफ्चन दिया गया ऑग जो ब्रैक्ट में होगा यह इस तरह इस तरह एक्स की फांट में होगा उसको हमने यू के इकुल के तर रहें और प्र जैना वहां ओवर आल जो फंक्शन है उसको वाई इकल डाफ़ यू के करेंगे मैं पहला को आपको समझ आजए कि देखिए इस function की बात करें तो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं यू इकल टू एक्स प्लस वन यहां पर आप लोग लिख सकते हैं यू की पावर फाइव यहां पर लिख सकते हैं यू की पावर फाइव क्योंकि यह वाला तो function था bracket max वाला इसको मैंने यू के पर अपराख लिए तो यह सारा यू है तो यह वाली फार्म बन गी यू और यू जिकल डू जी एफ एक्स वाली फार्म बन गी है अब आम निगा करें इसका derivative निकाल है यह वाला यूज कालें चैदा यह कोई भी इसकार सकते हैं दोनों फार्म बिल्कुल सेमिए वैसे तो डी वाई ऑबर डी यू डी यू अवर डी एक्स डी वाई ऑवर डी जी यू का क्या मतलब अजी वाले function डेरिवेटिव लेना आ आपने निकालेते हैं डी वाइ ऑवर डी यु इकल टू डी ओती यू यह फाइब वाइबाल फ़ॉक्टीव लेंगे तो यह आपके पास बंच यू-क कि पावर फॉर पॉर फॉर क Polish किए इक्स का मतलब्व है कि आपके पास किए 2X प्लस 1 यहाँ है दी ओवर डी THE in two plus plus one इशका डेवेटी लिए था पनेंगा टू आ जाएगा इसका अंसर जीका मझें कशन नमबर वन में इसे क्वां का नाम का नाम देदे यह किस में तो यह क्या बांज़ेगा आपने पास 5 को 2 से मल्टिप्लाइगा यू की पावर 4 अब देखें यह तो सारा का सारा जुसका आंसर है वह तो भी एक्स बॉट करेंगे तो यहाँ पे डरीवेटिव आप ड्रिक्सक्राइट करना अपने तो जिस रिस्पेक्ट से आपने चाहिए उसका आंसर भी उसी रिस्पेक्ट से ओना चाहिए तो यू की जगा पे करेंगे तुट्ट आपके पास आ जाएगा धी वाई ओवर डी X which is equal to 10 into 2X plus 1 इसकी पावर में 4 आजाएगा यही आपके पास final answer of question number 9 इसके बाद question number 10 भी इसकी तरह से बिल्कुल same है खुद कर सकते हैं हम लोग question number 11 की बात करते हैं नहीं देखें जी question number 11 की बात करते हैं जी why is equal to 1 minus x over 7 7 की पावर माइनस 7 है तो अब क्या करेंगे इसको यू के बड़ा रख लें आप इसको जैने उसके पास क्या आजाएगा यूच इकल तो फिर वाई आपके पास क्या बाद जाएगा यह सारा का सारा यू है तो यू की पावर माइनस 7 ठीक हो गया जी यू आगए 1 minus x over 7 और वाई आगए यू की पावर माइनस 7 अब आप लोग इसलिए यहां पे चेंडू लगा कर सकते हैं डी वाई ओवर डी एक्स विच इकल टू डी वाई ओवर डी यू डी यू ओवर डी तो डी ऊपावर माइनस 7 यू की पावर माइनस 8 तो यू की होजयगा और माने सब्सक्राइब इसको आप लोग यहाँ पर highlight कर सकते हैं उसके बाद आप लोगों को चाहिए d u over d x तो करेंगे d u over d x u वाला function आपके पास है यहाँ पर 1 minus x over 7 इसका जब आप लोग derivative लेंगे तो यह आपके पास क्या बनेगा यह तो 0 हो जाएगा तो यह 7 को बटे में 7 साइट पर लिख लिए minus 1 over 7 और x का derivative आपके पास 1 होता है तो यह 1 लिख लिया तो यह आपके पास फिर आजाएगा du over dx which is equal to minus 1 over 7 आजाएगा इसको भी आपके हाइलाइट कर सकता है multiply करवा दें इस question number 1 में पूट करते हैं यह आपके पास आजाएगा dy over dx which is equal to dy over du आपके पास आजाएगा minus 7u की पावर minus 8 और यह आएजी आपके पास minus 1 over 7 अब देखें यह तो आपके पास दो चीज़े कैंसल हो जाएगी तो यह जब कैंसल हो जाएगी तो यह क्या बनेगा dy over dx which is equal to अब देखें माइनस माइनस प्लास हो जाएगा इनकी माइनस माइनस से कैंसल कर लें सैबन को सैवन से कैंसल कर लें यह बचाब के पास यूची पावर minus 8 अब यू किसके एकॉल है यूची इकॉल है वान माइनस एक्स ओवर सैवन की पावर minus 8 यहीं आपके पास final answer question number 11 सब्सक्राइब कर सकते हैं तो देखें यह आपके पास क्या बनेगा डी वाई ओवर DU यहांग हो दियू और दी यू और पहर नाम का देते हैं तो दी वाई ओवर duy निकालते तो यहांगा बाई वाल दी यू तो आपके पास वालश्न क्यादित यू को attend हो U की power minus 10 क graveyard कैसे. इसका derivative क्या होगा? -10 U की power minus 11 इसको आप लोग हई Right कर सकते है आप इसके बाद आपको लोगोंको चाहिए को तो बाइस नहीं कर लेंगे इस function का स्के amor 10 canceled – , इसका अगर को साइड बेकार लेता हूँ और इसको मैं लिख लेता हूँ X की पावर 1 over 2 क्योंकि यहां पे हम लोग लगा देंगे यहां पे पावर रूल लगा देंगे D over DX X की पावर 1 over 2 लिख लिए है मैंने साथ लिख लिए है माइनस 1 अब इसका derivative वगर मैं लेता हूँ तो यहां पे आपके पास क्या बनेगा इसका derivative 0 तो इसको रहने देते हैं तो यह बन जाएगा देखें 1 over 4 अब X की पावर 1 over 2 बनेगा तो यह बन जाएगा स्केरूट एक्स बन जाएगा यह आगया आप लोगों के पास डी यू ओवर डी एक्स अब आप लोग क्या करेंगे इसको और इसको जैना वो कठा का रिखतें मल्टिप्लाइ करवा देंगे आपके पास अंसर आ जाएगा तो यहां पर लिख लेते हैं यह बन जाएगा आपके पास डी वाई ओवर डी एक्स विच इस इकूल टू यह आपके पास आज़ी माइनस टैन यू की पावर माइनस अलेवन और यह आपके पास आज़ी वन ओवर फॉर इंटू स्केरूट एक्स यह इसको जाने साब से पहले पहले ही यहां भी लिख लेतना तो यह बन जाएगा माइनस यह आपके पास चुक्छे टैन है तो लिख लें आप लोग टैन ओवर फॉर इंटू आपके पास स्केरूट एक्स आजएगा आपके पास फाइनल आंसर आफ पकोस्टन ढंबर 12 सारे के पासरी आफ पर से ही इसा करें दूबर 13 की गया बने बहुत है प्लास एक्स माइंस वान ओफ एक्स की पावर फॉर तो यहां पे तो आप लोग सिंप्लिलिफाइब कर सकते हैं तो अगर आप लोग सुलूशन को बाए करना चाहते हैं आपको इसके बाद कर सकते हैं इसके बाद है से क्वेस्ट निवर 14 की बात करें यहां पर स्केर उट दिया हुए तो आप लोग कैसा करें कि इसका स्केर यहां पर खतम कर ले तो इसको हम लोग ऐसे स्केर माइनस फोर एक्स प्लास शीक्स तो वाई आपने पास बाइगा यू की पावर यह सारा यू की पावर वान अवर टू आजाएगा आगे बिल्कुल वैसे का वैसे ही प्रॉसस है आप लोग रिजी लिगा सकते हैं इसके बाद आगे जाना वह करने वाले सारे आपको करक आपको खुद कोशी करने चाहिए समझें नहीं आती है आप लोग कोमेंट सेक्शन में पूछें राप्ता करें इंसा करें पूछें अगर लैक्स के वाले साको के मसला तो क्यूरी होती है लेकिन करने वाले वह जो थोड़ी से कंसेप्चिल हम आपको कम्लीड करवाऊंगा तो कॉस्टन नम्बर 15 की बात करते हैं कॉस्टन नम्बर 15 इसमें देखें जी कोस्टन नम्बर 15 में कहता है वाई इस इकल डू सीकेंट इन्टू टैन एक्स अब यह देखें यह बिसिकली आपके पास इसको रखेंगा आप लोग यू के परापर तो यह बांगेगा खुशल है कि यहांपर लगाएंगे अजन लगाएंगे तो यह क्या है और लिए जिवनेसच इकल डू कि U over dX इसको वन का नाम दिया अब dY over dU यहां पर निकाले आपके पास क्या एगा डी y over dU निकालेंगे जिनी कि इसका आप लोग derivative रहेंगे तो सिंखने दगरीे का तो शिंकर एक्स 樂िंट एक्स ए आए डिगा कि याँ अधर यहांपर यू ही आएगा यहां μέ 가까 टेरैवेटिव अब क्रेुए डिउ अग्स यानिकि बने इसका डेरेवेटिव आपक पास क्ल excellent तो यह आपके पास इसका फाइंडल आजाएगा तो यह आपके पास क्या बनेगा डी वाई ओवर डी एक्स यह देखें जी सीकेंट आपके पास वैसे के वैसे ही आएगा अब यू की जगह पर आपने का लिखना है यू आपने यू की जगह पर आप लोग 10x लिखेंगे यहाँ लेकि सीकेंट इंटू 10x उसके बाद आपके पास फिर 10 इंटू फिर यू है तो यू पर आपर 10x के यहां भी 10x आ रहेगा और साथ मिल्टिप्लाई हो रहाए सीकेंट स्केर एक तो लिखें जी सीकेंट स्केर एक्स तो यही एवा нोग और सब्ixíक्वे टू आनि यहां पर क्या करेंगे यू को आप लोग रैखने 5 tr 5-10 x को बॉइ आपके पास क्या है को आप लोग पास ऍपहले करें अपर सबसे पहले निकालें निकal यह आपके पास है यह नहीं कि आप लेंगे तो लिए इसका डेरीवेटिव मायनस को सीकेंट स्केर यह इसको आप लोग हाईलाइट कर सकते हैं अब आपको चाहिए डी यू ओवर डी एक्स तो du over dx नहीं का आप लोग इसका derivative लेंगे तो πाई का आपके पास derivative आजएगा उपके पाई ये constant तो इसका derivative 0 आजएगा तो ये minus 1 over x का derivative क्या आजएगा आपके पास अगर आप लोग x को उपर लेके जाता हो तो ये बाँ जाएगा x की पाफर minus 1 du over dx into ये बाँ जाएगा माइनस x को उपर लेके जाएगा तो x की पाफर minus 1 बाँ जाएगा power 2 लगा भी यहाँ पे तो minus पीछे आजएगा minus minus plus x की पाफर minus 2 आजएगा ये आजएगा आपके पास x की पाफर minus 2 ठीक है जी अब आप लोगे नों को कार्टमिल्टी पर रहे तो ये बाँ जाएगा आपके पास dy over dx which is equal to dy over du आपके पास आएगा था minus cosecant square u और ये आपके पास आएगा x की पाफर minus 2 तो यहाँ पे क्या बाँएगा dy over dx which is equal to minus cosecant square u आपके पास क्या था पाई-1 over x तो यह लिखें जी पाई-1 over x तो यह x की पाफर minus 2 को लिख सकते हैं 1 over x की पाफर 2 इसको पहले लिख लें एड़े लिख लें एक की बात है यह इसका final answer आप लोगों के पास question number 16 का question number 17 भी बिल्कुल वैसे के वैसे ही y is equal to 10 x तो आप लिख सकते हैं u is equal to 10 x u आप लोग कर ले 10 x और आप लोगों के पास y क्या बन जाएगा क्योंकि 10 x u के पार आप लें तो u की power 3 बन जाएगा 10 x का derivative लेंगे तो यह होता है सीकेंट स्केर x के आप लोग इसको कर सकते हैं इसके बाद आज की लेक्चर के last question question number 18 को complete solve करेंगे question number 18 की बात करते हैं तो देखें जी question number 18 में क्या इसको करके चेक कर लेते हैं यहां पर आजाएगा यह बन जाएगा उसके बाद आप लोग यहां पर लगा देए चेंडू लगा देए चेंडू लगा देए जिए इसको आप लोग वान का नाम देए उसके बाद देए यहां पर सबस्क्राइब को चाहिए डी वाई ओवर डी यू निकालेंगे तो यह आपके पास क्या बनेगा देए ओवर डी यू एंटू 5 यू की पावर माइनस 4 तो डेरिवेटिव लेंगे तो पावर इसके पीछे मल्टिप्लाइ हो जाएगी तो यह बांजाएगा माइनस पांच आरबाट 20 यू की पावर माइनस 5 इसको आप लोग हाइलाइट कर सकते हैं अब आप लोग को चाहि सअब है कि मैरति वाइन जाएगा डी यू की पावर माइनस 5 माइनस 5 एकस आप यह मचा कर यू के प्लस हो जाएगे तो यह आजा जाएगा आपके पास डीवाय की पावर माइनस फाइव और यह साइन एक्स इसके साथ आगा यही फाइनल आंसर कॉस्टन अबरेटिंग तो यह ता चीड़ी सुर्द आज करेक्टर मारे पास कॉस्टन बेटिंग तक हमने आपको ओवर्वियू दे दिया कॉस्टन भी साल किया आपको उमीद कर तो समझ आ यही कोशिए होती है कि आपको इजियस वेव में समझाया जाए ताकि आपको इच और आभरी पॉइंड के लिए समझा आ जाए और एंड पर आपसे एक ही रिक्रेस्ट होती है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजम किया करें अपने फ्रेंड्स के साथ अपने क्लास में इसका लाजमी शेयर कीजिए को कि अच्छी चीज़ को शेयर करना सबक्राइब अपना भी क्या रखें इस चैनल का भी मिलते हैं शाला नेक्स वीडियो में तब तक के लिए लिए लाह फिस